हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं paradise birds information official और मैं adeel haider. जिस तरह से आप लोगों के लिए नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ, इस वीडियो को भी भाई एंड तक देखिएगा। टाइटल तो आपने पढ़ लिया होगा कि सर्दियों में हम अपने बर्ड्स को कैसे बचा सकते हैं, बीमारी से पहले की क्या एहतियातें हैं, सही है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा और इसका इंशाल्लाह नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा कि अगर आपके पैरेट को ठंड लग जाए तो उसको किस तरह से आपने सही करना है। तो आपके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स और ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो है वो लाइक्स बताएंगे कि इसका दूसरा पार्ट बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए। तो पहले पार्ट की तरफ बढ़ते हैं भाई। सर्दियां जो हैं वो तकरीबन तकरीबन स्टार्टिंग पे हैं। कुछ पाकिस्तान के शहरों में जो है वो ठंड होने लगी है, कुछ में हल्की हल्की है। तो आपने इसमें क्या एहतियात करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। आपका अगर सेटअप है या आपने सिंगल ही पैरेट रखा हुआ है, सही है, तो उसकी क्या क्या एहतियात है, ठीक है ना। तो इससे पहले जो लोग नए हैं वो लाल कलर के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे जाके ऑल पे क्लिक कर लें, ताकि जब भी हम ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। तो अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। लेकिन होता यह है कि तोता बीमार हो जाता है, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, कुछ ऐसी मिसहैंडलिंग होती है जो आप लोगों से हो जाती है। सबसे पहले तो आपने जो है अपने सेटअप को रात में कवर कर देना है, ढक देना है, ठीक है। जैसे मैंने ये पर्दे डाले हुए होंगे, पीछे का हिस्सा मैंने, पीछे के हिस्से में भी मैंने पर्दे डालने हैं आजकल में, तो ये फ्रंट का हिस्सा मैं बंद रखता हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपने, क्योंकि अभी फजर के टाइम पे कराची में यह है कि हल्का ठंडा मौसम होने लगा है, पहली चीज़ आपने ये करनी है कि तोते को ढक के रखना है और अगर फ्रंट की हवा उसको लग रही है तो फ्रंट की हवा से उसको आपने बचाना है, साइड पे रख दीजिए। अगर हवा ऐसे रुख से है या ऐसे रुख से है तो आपने पिंजरे को, केजिस को साइड में रखना है हमेशा, कि केजिस ऐसे ही आते हैं। सेटअप पे भी आप देखेंगे इधर और इधर लगे होते हैं, ऐसे कभी नहीं लगे हुए होंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ आपने ये करनी है, रात में पानी हटा देना है। अगर जब ठंड आ जाए, क्योंकि मेरी वीडियो कोई कभी देखेगा कोई कभी देखेगा, ठंड आ जाए और ठंड ज़्यादा है तो दिन में 3 दफ़ा भी अगर पानी चेंज करना पड़े, आप उंगली डाल के देख लें तो पानी चेंज कर दें, सही है। दूसरा ये है कि जिनके पास टॉकिंग पैरेट हैं वो अक्सर उन्हें फल फ्रूट वगैरह या सॉफ्ट फूड देते हैं। तो सॉफ्ट फूड भी जिन्होंने भिगोया होगा वो जाहिर सी बात है जब सर्दी होती है तो ठंडा हो जाता है, तो हल्के से नीम गर्म पानी में आप उसको थोड़ा सा गर्म करके उनको दे सकते हैं, ठीक है ना। और दूसरा यह है कि फ्रिज का रखा हुआ फल आपने बिल्कुल भी नहीं देना है। नज़ला, ज़ुकाम, मोशन इसी वजह से लगते हैं कि फ्रिज का फल आपने नहीं देना है। और जैसे बाहर भी रखा हुआ है फल बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है तो ठंडा फल नहीं देना है, ठंडे फलों का इस्तेमाल आपने कम कराना है, सही है ना। और अगर आपके बर्ड्स बीमार हो जाते हैं, फूल के बैठ जाते हैं, तो फिर इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करते, सही है ना। तो आपने यही एहतियात करनी है कि अपने पैरेट का रात में पानी हटा देना है और अगर सुबह आप उसे लगा रहे हैं तो हल्का, जिसे हम नीम गर्म पानी कहते हैं, आप वो भी लगा सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपके बर्ड्स बीमार ना हो तो आप अपने सेटअप को पूरा कवर करें, कहीं से हवा ना आए, अंदर थोड़ी सी गर्मी रहेगी वो चलेगा, लेकिन ठंड रहेगी वो नहीं चलेगा। छोटा परिंदा जिनके पास फिशर वैरायटी होती है, डफ वैरायटी होती है, क्योंकि डफ जो है वो कबूतरों से ही रिलेटेड है, डफ में काफ़ी एक्सपेंसिव ब्रीड है, सही है ना। तो ये इनको सर्दियाँ बिल्कुल पसंद नहीं होती, तो माहौल में थोड़ी सी आपने गर्मी रखनी है। अगर बल्ब वगैरह आप लगा सकते हैं तो आप लगा दें, लेकिन थोड़ा दूर करके। अब जैसे सर्दियों में बच्चों का सीज़न भी आ जाएगा तो लोग बल्ब को ऐसे ऊपर लगा देते हैं या थोड़ा ऊपर करके लगा देते हैं। उसका एक हिसाब किताब होता है। आप मतलब कहीं पे भी मार्केट में जाके अगर आपने बल्ब लगाना ही है तो इसका एक मीटर आता है, ठीक है, उसके हिसाब से आप लगा सकते हैं। उस पर टेम्परेचर मेंटेन करके कि मतलब आपने उस पर 100 डिग्री कर दिया या 90 डिग्री, जितना भी आप करना चाहें उस पर टेम्परेचर जो उनके काबिल बर्दाश्त होता है, उससे आउट जब भी टेम्परेचर होगा वो बल्ब को ऑटोमेटिकली ऑफ कर देता है, ठीक है। तो वो आपको बाज़ार से मिल जाएंगे अगर आपने बच्चों के नीचे बल्ब लगाने हैं, क्योंकि अक्सर अब ऐसे वाक़यात होंगे कि जो है वो बल्ब लगा दिया तो बच्चा डिहाइड्रेट हो गया, उसको मोशन लग गए, पेचिश लग जाती है ब्लड वाली। तो सर्दियों की क्या क्या एहतियातें थी मैंने आपको इस वीडियो में बताई, और इंशाल्लाह और भी मैं आपको बताता रहूँगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। इस वीडियो के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।